महिलाओं और पुरुषों की स्वास्थि संबंधी जरूरते काफी अलग होती हैं। बात जब सेहत की आती हैं, तो ज्यादतर लोग महिलाओं और पुरुषों को एक जैसी ही डाइट लेने की सलाह देते हैं। लेकिन महिलाओं के मुकाबले पुरुषों को अधिक पोशक तत्वों और उनकी अलग मात्रा की जरूरत होती है हाला कि हमारे देश में ज्यादातर महिला स्वास्थे का ही जेक्र होता है इसलिए आज हम पुरुषों की सेहत का ख्याल रखने के लिए किन जरूरी पोशक को अपनी डैली डाइट में शामिल करना चाहिए इस पर चर्चा करेंगे लंबी उम्र तक निरोगी जीवन जीने के लिए एक पुरुष को फाइबर, प्रोटीन, एंटी आक्सीडेंस, पोटेशियम, केल्शियम की जरूरत होती है आए जानते हैं इसके फाइदे और इन पोशक तत्वों की पूर्ती कैसे की जा सकती है फाइबर, पाचन और पेट संबंधी समस्याओं को दूर रखने के लिए फाइबर की आवशक्ता हर किसी को होती है शरीर में फाइबर की मात्रा संतुलिद होने से होट प्रोबलम जैसी समस्याओं भी नहीं होती है ये वजन और शुगर लेवल को भी नियंतरत करने में मदद करता है भारत में पूरुशों में बढ़ रही डाइबिटीज, होट प्रोबलम और ब्लड प्रेश के मामलों के कारण हर पूरुशों को फाइबर का सेवन करने की सलाह दी जाती है गाज़, शिमला, मिर्च, सेब, ओट्स, ताजा फलों, पत्तेदार सबजियों, डालों को डाइट में शामिल करके फाइबर की कमी को पूरा किया जा सकता है केल्शियम महिलाओं की तुलना में पूरुशों को अपनी हड़ियों को ज्यादा मजबूत रखने की सलाह दी जाती है हड़ियों की मजबूती और मसल्स को स्वस्थ रखने के लिए केल्शियम का सेवन बहुत ज़रूरी माना गया पुरुषों को खाने के जरिये केल्शियम की पर्याप्त मात्रा मिल इसके लिए वो अपनी डाइट में दूद, दही, मचली और पतेदार सबजियों को शामिल कर सकते हैं जिंक, ज्यादातर पुरुषों में जिंक की कमी देखी जाती है. शरीर में जिंक की कमी से इंफेक्शन से लड़ने, घाव भरने में देरी जैसे कई परिशानियों का सामना करना पड़ता है. पुरुषों को जिंक की परियाप्त मात्रा के लिए अपनी डाइट में सीफूर, मचली, प्रॉंज, बीन्स और सब उतनाज को शामिल करना चाहिए. एंटी ओक्सीडेंस शरीर को बीमारियों से बचाने के लिए एंटी ओक्सीडेंस की सबसे ज्यादा जरूरत होती है. पुरुषों के शरीर को परियाप्त मात्रा में एंटी ओक्सीडेंस मिल सके इसके लि विकास और मजबूती के लिए भी पोटेशियम को जरूरी माना जाता है। शरीर में पोटेशियम की कमी ना हो इसके लिए पुरुष अपनी डेली डाइट में केले, आवोकाडो, नत्स, आलू और खट्टे फलों को शामिल कर सकते हैं।